हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to my channel Shanti peace of mind. आप सबको Guru Nanak Dev ji के जन्मदिन बहुत बहुत शुभकामनाएं, कार्तिक पूर्णिमा की शुभकामनाएं, देव दिवाली की शुभकामनाएं। आज दोस्तों मैं गुरु नानक जी की बारे में संक्षिप्त में बताना चाहती हूँ। सिख धर्म के संस्थापक श्री Guru Nanak Dev ji का प्रकाश संवत 1526 तदनुसार सन चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में राय पोए दी तलवंडी, जिसको ननकाना साहब कहा जाता है, जो अब पाकिस्तान में है, में मेहता कल्याण दास जी के घर में माता तृप्ता जी की कोख से हुआ था। ये वो समय था जब समाज घोर गिरावट की ओर था। Guru Nanak Dev ji की बड़ी बहन का नाम बीबी नानकी जी था। गुरु जी उन्हें बेबे जी कहा करते थे। बेबे नानकी जी ही वह पहली सिख थी जिन्होंने श्री Guru Nanak Dev ji की ज्योति के प्रकाश दर्शन किए तथा उनकी शिक्षा धारण की। बेबे जी का विवाह सुल्तानपुर लोधी के दीवान जयराम जी के साथ हुआ था। शुरू से ही श्री Guru Nanak Dev ji संतोषी, विचारवान प्रवृत्ति वाले थे। सात साल की उम्र में आपको ब्राह्मण अध्यापक के पास पढ़ने के लिए भेजा गया, जिनसे आपने देवनागरी के साथ-साथ गणित व बही खाते के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। श्री Guru Nanak Dev ji ने फारसी और इस्लामी साहित्य की शिक्षा मौलवी जी से ली। नौ वर्ष की उम्र में ही नानक जी को जनेऊ पहनाने की रस्म पूरी करने के लिए कुल पुरोहित पंडित हरिदयाल जी को आमंत्रित किया गया। तो यज्ञोपवीत यज्ञोपवीत की सभी शास्त्रीय विधियां पूरी होने के पश्चात जब उन्हें जनेऊ पहनने को कहा गया तो उन्होंने यह कहकर जनेऊ पहनने से इनकार किया कर दिया कि यह जनेऊ मनुष्य मनुष्य में विभाजन करके मतभेद पैदा करता है तथा बिना किसी वास्तविक आधार के किसी को श्रेष्ठ दर्शाना दर्शाने का असफल प्रयास करता है। और यह जनेऊ स्त्री पुरुष के मध्य दीवार भी खड़ी करता है, क्योंकि स्त्री को यज्ञोपवीत का अधिकार ना देकर उसे पुरुषों के समान नहीं माना जाता है। मात्र जनेऊ धारण करने मात्र से कोई कैसे पवित्र हो सकता है? वह ऐसा और Guru Nanak ji ने कहा कि मैं जनेऊ पहनूंगा, जनेऊ पर ऐसा जनेऊ पहनूंगा जो ना जले अग्नि से और ना टूटे। और इस संबंध में श्री गुरु ग्रंथ साहब जी में पेज नंबर 471 में स्पष्ट वर्णित है। धन बाबा जी, धन Guru Nanak Dev ji.